डियर स्टूडेंट, जब आप hindi kavya की परीक्षा देने जाएँगे तो आपको कुछ इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा। जो भी हमारे फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको कल परसों या फिर आज ही परीक्षा देनी है hindi kavya की, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उनको मैं एक आइडिया दे रहा हूँ कि पेपर कैसा होगा और उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के होंगे और उनका उत्तर आपको कैसे कैसे प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो ध्यान से छोटी सी वीडियो देख लीजिए, ठीक है। तो पहला पेपर आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा, उसमें पूरी जानकारी ऐसे लिखी रहेंगी, आपको पढ़ लेना है, ठीक है। सब्जेक्ट hindi kavya, पूर्णांक का नंबर भी यहाँ दिया होगा, कितने पूर्णांक का पेपर होगा, और यहाँ पर जानकारी दी जाएगी कि कितने प्रश्नों का उत्तर कितने शब्दों में देना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको खंड आ मिलेगा जिसमें अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन होंगे, ठीक है। उसके बाद आपको मिलेगा लघु उत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, ठीक है। तो अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन कुछ इस प्रकार के पूछे गए थे परीक्षा में, जो कि आपके एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है। पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि भैया प्रमुख जो कवि है, विद्वान है, जिनका नाम है जॉर्ज ग्रियर्सन, ठीक है, इनके हिंदी के इतिहास का ग्रंथ का नाम लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आदिकाल के दो रासो ग्रंथ के नाम लिखेंगे, ये भी महत्वपूर्ण कई बार आ चुका है, तो इस पर भी आपको फोकस कर लेना है, ठीक है। इन सभी का उत्तर हमने तैयार कर लिया है, जो कि आपको भी दे देंगे हम, ठीक है। लेकिन पहले जान लीजिए कि कौन कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है, इस मॉडल पेपर से। तो ये क्वेश्चन अगला कह रहा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल को कितने भागों में विभाजित किया, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इस पर आपको जरूर से जरूर फोकस कर लेना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया छायावाद की कवि चतुष्टयी का नाम एवं उनकी दो रचनाएँ बताइए। ये मतलब कि मेरी जानकारी के साथ प्रश्न ये आया ही नहीं परीक्षा में पिछले सालों में, ठीक है, लेकिन छायावाद से जुड़ा क्वेश्चन आया है, ठीक है, कि छायावाद युग की विशेषताएँ बताइए या फिर छायावाद युग की जो कविताएँ उनकी विशेषताएँ बताइए, इस प्रकार के। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रगतिवाद का समय कब से कब तक रहा, जो प्रगतिवाद युग है ये कब से शुरू हुआ और कब तक चला है, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है। और इस युग की यानी प्रगतिवाद युग की कुछ विशेषताएँ आपको बताना है, ठीक है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में फंस चुका है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि तुलसीदास जी की चार प्रमाणिक रचनाओं के नाम लिखिए। हालाँकि तुलसीदास जी की बहुत सारी रचनाएँ हैं, जिनमें से किन्हीं चार रचनाओं का आपका नाम लिखना आप सभी को ऐसे ही मालूम होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ओके, ये भी महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है कि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा प्रेरित तीन ग्रंथों का नाम लिखेंगे, ठीक है। तो मलिक मोहम्मद जायसी जी के तीन प्रमुख ग्रंथ जो जो है उनके नाम लिखना है, इसका भी उत्तर हमारे महासंग्राम पीडीएफ में मिलेगा, जो कि आपको देने वाले हैं अभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतेंदु युगीन यानी कि भारतेंदु युग की जो कविताएँ हैं, जो काव्य हैं, ठीक है, उनकी दो प्रमुख विशेषताएँ लिखना है। ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार फंस चुका है। अगले प्रसिद्ध जो मतलब कि क्वेश्चन है और ये कामायनी से जुड़ा है, कामायनी प्रमुख, ठीक है, महाकाव्य जो कि हमारे प्रमुख कवि जयशंकर प्रसाद जी का है। तो उसमें कुछ पात्र है मनु, श्रद्धा तथा ईड़ा, ये किसके प्रतीक है, ये आपको लिखना है, अभी बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भैया कवि धूमिल का पूरा नाम बताइए तथा ये भी बताइए कि धूमिल को किस रचना पर उनको एक अवार्ड मिला था, उनको साहित्यिक अकादमी जो पुरस्कार होता वो मिला था, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको अति लघु उत्तरीय में कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मैं नहीं कह रहा हूँ कि सेम टू सेम यही आ जाएगा, लेकिन कुछ क्वेश्चन जो चार से पाँच क्वेश्चन है इससे आपको देखने को जरूर मिलेंगे, ठीक है। तो इससे आपको हेल्प जरूर मिलेगी। अब आ जाएँगे हम लघु उत्तरीय में, आपको दिखा दे रहे हैं कौन कौन से प्रश्न पूछे गए थे इसी वर्ष 2024 का ही पेपर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया हाँ लघु उत्तर में सबसे पहले आपको कुछ पैराग्राफ दिए जाएँगे, काव्यांश दिए जाएँगे, जिनकी आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है कि ये जो पैराग्राफ है वो किस लेसन से लिया गया है, इसके रचनाकार कौन है, ठीक है। उसके बाद कुल मिला के चार पैराग्राफ दिए जाते हैं, जिसमें से किन्हीं दो पैराग्राफ की आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। ये कंपलसरी क्वेश्चन होते हैं, इनकी व्याख्या करनी ही करनी आपको पड़ेगी, ठीक है। तब आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ध्यान रखेंगे इस बात को, ओके। अगर इन छात्रों को नहीं मालूम तो बेशक इस पोर्शन को आप इग्नोर भी कर सकते हैं, कोई ये नहीं कि नहीं आपको लिखना ही पड़ेगा, नहीं तो आप फेल कर दिए जाएँगे, ऐसा कुछ भी नहीं। मालूम है तो लिख दीजिएगा, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्यापति जो हमारे प्रमुख कवि हैं, ठीक है, ये श्रृंगारी विवेचना कीजिए। तो विद्यापति से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, जरूरी नहीं कि यही आएगा, लेकिन कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर आएगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। अगला बहुत ही पॉपुलर है, ऐसे कोई परीक्षा है नहीं जिसमें ये प्रश्न ना आया हो, और सब में आता आपकी परीक्षा में आएगा कि भैया कबीर दास जी जो हैं ये समाज सुधारक भी और इसके बारे में आपको लिखना है। ये कबीर दास जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय, इनका साहित्यिक जीवन परिचय, समाज सुधारक भी है और धर्म सुधारक भी है, इसके बारे में आपको लिखना। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो इस पर आपको जरूर ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बिहारी लाल जी हमारे प्रमुख कवि, इन्होंने गागर में सागर भर दिया, यानी कि बहुत ही कम शब्दों में बहुत ही बड़ी बात कह दी, इसलिए इन्हें गागर में सागर भरने की बात कही गई है और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि श्रद्धा सर्ग के आधार पर प्रसाद की काव्य भाषा का मूल्यांकन कीजिए, यानी कि जो हमारे प्रमुख कवि हैं जयशंकर प्रसाद जी, इनकी जो रचना है कामायनी, कामायनी में एक सर्ग है जिसका नाम है श्रद्धा सर्ग, ठीक है, उसके आधार पे, ठीक है, इनकी जो रचनाएँ हैं उस उसकी रचनाओं में किस भाषा का यूज किया गया है, फिर भाषा के मूल्यांकन करना है, उस भाषा के बारे में बताना है, ठीक है। अगला भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है, प्रयोगवादी काव्य की प्रमुख विशेषताएँ बताइए, ठीक है। तो प्रयोगवादी या फिर प्रयोगवाद युग से जुड़ा एक क्वेश्चन तो तय है, वो तो फंसेगा फंसेगा, दो आ जाए तो अच्छी बात है। एक तो विशेषताएँ वाली और ये कब से कब तक चालू हुआ है और इसके कुछ कवियों के नाम, बस ये कंपलसरी क्वेश्चन है। अब दीर्घ उत्तर में कौन कौन से प्रश्न आ सकते हैं आपकी परीक्षा में, चलिए हम वो भी आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। तो दीर्घ उत्तर में चलिए हम बढ़ते हैं, यहाँ पर पूरी जानकारी दी जाए कितने शब्दों में कितने प्रश्नों का उत्तर देना है। तो पहला ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि कई बार आ चुका कि आदिकाल के नामकरण की समस्या पर विचार कीजिए, यानी आदिकाल के नामकरण पर बहुत ज़्यादा समस्या आई हैं क्योंकि इसका, इस काल को अनेक कवियों ने, अनेक विद्वानों ने अलग-अलग नाम से संबोधित किया, ठीक है, जिसको आपको तैयार कर लेना है। इसका उत्तर हमारी महासंग्राम पीडीएफ में मिलेगा, ठीक है। काफ़ी छात्रों को मालूम भी है, जिनको नहीं मालूम है उनको भी हम बता दे रहे हैं, ठीक है। अगला भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि छायावाद, छायावाद जो युग है इससे जुड़े क्वेश्चन कैसे तैयार करेंगे। छायावाद युग से आप क्या समझते हैं, छायावाद जो युग है इसकी प्रमुख विशेषताएँ या फिर प्रमुख प्रवृत्तियाँ, और छायावाद युग से कब से कब से चालू हुआ और मतलब कि कब से कब तक चला, ठीक है। उसके बाद छायावाद युग के कुछ प्रमुख कवि आपको तैयार कर लेना, ठीक है। पॉपुलर क्वेश्चन फंस जाएगा परीक्षा में तो आपको हेल्प मिल जाएगी। अगला है कि तुलसीदास का काव्य समन्वय ही विराट चेष्टा है, फौजदार समीक्षा कीजिए। तो इसके बारे में आपको इस प्रकार तैयार करना है। पहले तो आपको तुलसीदास जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार कर लेना है, ठीक है। कब जन्म हुआ, कैसे हुआ, कहाँ पर हुआ और उनकी शिक्षा दीक्षा कैसे हुई, पढ़ाई कैसे हुई, और इन्होंने अपने जीवन में जो रचनाएं रची हैं, साहित्यिक रचनाएं रची हैं, ठीक है, उसमें इनका किस प्रकार से रचनाएँ रची हैं, उसमें क्या योगदान रहा है, कौन-कौन सी रचनाएँ रची हैं, ठीक है, इनकी रचना में क्या देखने को मिलता है, इस प्रकार का आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, सिंपल सा आप लिख देंगे, पूरे नंबर मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सुमित्रा नंदन पंत के प्रकृति चित्रण की साधारण व्याख्या कीजिए। तो सुमित्रा नंदन पंत से जुड़ा क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत ही कम आता है, तो आप चाहे तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार ऐसे ही आपको आपकी भी परीक्षा मॉडल पेपर देखने को मिलेगा। मैंने सोचा कि आपको जानकारी दे दी जाए ताकि आपको थोड़ी बहुत तो हेल्प मिल ही जाए। और ये दो हज़ार तेईस चौबीस का पेपर आप लोग को प्रूफ के लिए मैंने आप लोगों के समस्त पेश कर दिया। हालांकि और भी बहुत सारे यूनिवर्सिटी के मॉडल पेपर हैं, अगर जो छात्र में मैसेज करेंगे उनको हम अन्य यूनिवर्सिटी का भी मॉडल पेपर प्रोवाइड करा देंगे। दो तीन यूनिवर्सिटी का हमारे पास पड़ा हुआ है वो भी दे देंगे, ठीक है। और बाकी इन सभी क्वेश्चनों का उत्तर की ओर ले चलते हैं। बाकी कुछ अन्य क्वेश्चन जो कि परीक्षा में कंपलसरी जो आते हैं उनकी ओर हम आपको ले चलते हैं, ठीक है। तो ये हमारी वो पीडीएफ है, देख लीजिए पीडीएफ पे हम आ चुके हैं। ये हमारी वो पीडीएफ जिससे लाखों छात्रों की हेल्प मिली, क्योंकि विभिन्न यूनिवर्सिटी के छात्र हैं और सब में हिंदी काव्य का पेपर है। तो ये पीडीएफ हमने इतनी मतलब कि इस तरीके से बनाया है, इसमें सारे क्वेश्चन समाहित कर दिए हैं जो कि परीक्षा में पूछे गए हैं पिछले सालों में, इस बार आ रहे हैं, ठीक है। इससे बाहर के, इस पीडीएफ से बाहर का एक दो क्वेश्चन को छोड़कर बाकी कोई भी प्रश्न ऐसा नहीं है जो इस पीडीएफ से बाहर का आता है, ठीक है। तो इस पीडीएफ को हम सभी छात्रों को दे रहे हैं ताकि वो क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदें, सीरीज नहीं खरीदें, फिर तैयारी नहीं किए तो वो कहीं पर भी मोबाइल से पढ़ के अपने एग्जाम की प्रिपरेशन थोड़ी-थोड़ी कर सकते हैं, ठीक है, ताकि वो एग्जाम में पास हो सके। तो ये पीडीएफ उन्हीं छात्रों के लिए बनाई है स्पेशल हमने, और इस पीडीएफ में वो सारे क्वेश्चन समाहित है जो आपके एग्जाम में पूछे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इन सारे क्वेश्चनों को आपको तैयार कर लेना है। ये पीडीएफ हम आपको Telegram व्हाट्सएप पर अटैच कर देंगे, तो वहाँ पर डाउनलोड करके आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए जैसे ये क्वेश्चन है, क्या लिखा है कि तुलसीदास के प्रमाणिक ग्रंथ। ये क्वेश्चन अभी ऊपर आपने जो मॉडल पेपर देखा था उसमें पूछा गया था ना कि तुलसीदास जी के प्रमाणिक किन्हीं चार ग्रंथों के नाम लिखिए, फिर चार रचनाओं के नाम लिखिए। तो देख लीजिए इनकी प्रमुख रचनाएं दोहावली, कवितावली, गीतावली, रामाज्ञा प्रश्नावली, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, ये इनकी प्रमुख रचनाएं। लेकिन वहाँ पर चार ही पूछा गया था, तो आप लोग छः तैयार कर लीजिएगा, ताकि छः आए तो आप छः लिख दीजिएगा, ठीक है। रामचरितमानस में कितने कांड है, उनकी संख्या है देखिए। रामचरितमानस की शुरुआत और इसकी जो स्टार्टिंग है, ठीक है, रचना की वो कब हुई है, पूरी प्रूफ के साथ जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है। एक एक क्वेश्चन मैंने उठा उठा के वही डाल दिया जो कि एग्जाम में आते ही आते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आपके दीर्घ उत्तर में पूछा गया था। अभी ऊपर जो मॉडल पेपर आपने देखा कि कबीर के समय की सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति पर वर्णन कीजिए, यहाँ पर पूछा गया था कि भैया सामाजिक कबीर धर्म सुधारक है, तो किस प्रकार धर्म सुधारक है, ये उसी का उत्तर है, और किस प्रकार समाज सुधारक है उसका उत्तर है। देख लीजिए, पढ़ लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, मॉडल पेपर में पूछा जा चुका है, आपकी परीक्षा में आता है, ठीक, कई बार आ चुका है ये क्वेश्चन इनसे जुड़ा, कबीरदास जी से जुड़ा कि भाई समाज सुधारक भी है और धर्म सुधारक भी है, तो इससे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा फंसता है, ठीक है।
और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन इस पीडीएफ में इंक्लूडेड है जो कि आपकी परीक्षा में आएंगे। इसको हम Telegram व्हाट्सएप पे बोल ही दिया कि अटैच कर देंगे, तो डाउनलोड कर लीजिएगा और जो छात्र में मैसेज करेंगे उनको हम जरूर से जरूर इसको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। और बाकी ऑल the best आपके एग्जाम के लिए। जिनका भी एग्जाम हो जाया करिए, कम से कम हमें व्हाट्सएप पे अपना मॉडल पेपर जो हो जाता है क्वेश्चन पेपर उसको तो सेंड कर दीजिएगा, ताकि हम अन्य छात्रों की भी हेल्प कर पाएँ, ठीक है। तो इस पीडीएफ को हम दे देंगे, आप सभी को मैसेज कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली अन्य वीडियो का भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि आपको अन्य भी किसी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर या फिर क्वेश्चन पेपर या फिर महासंग्राम पीडीएफ चाहिए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताया करिए और साथ साथ में कमेंट में बता देंगे तो हम कमेंट कभी-कभी देख लेते हैं। इस समय देखने का मौका नहीं मिलता, लेकिन देख लेंगे तो आपकी हम हेल्प जरूर कर देंगे। बाकी आप हमें Telegram व्हाट्सएप पे ज्वाइन होकर वहाँ पर भी बता सकते हैं कि हमारा सब्जेक्ट का पेपर है सर, मैं पीडीएफ प्रोवाइड करा दीजिए महासंग्राम वाली, तो वहाँ पर हम कोशिश प्रयास करके आप तक प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। ऑल the best, जय हिंद।